अमिश्शा के लोटते ही सुलगने लगा हैदराबाद, पहले से तयार था प्लान तिल्ली में बढ़ गई है हलचल, ये खबर पाकिस्तान में भी छपेगी नूपुश शर्मा से भी बढ़ा है टी राजा का कांड, 57 मुसलिम देशों में भी बढ़ गई हलचल ये वही हैदराबाद है जिसका नाम बदल कर मोधी शाब भागनगर करना चाते है हैदराबाद और तिलंगाना में टी राजा बीजेपी के कलौते विधायक है हिंदू की बात करते हैं और कट्टर हिंदुवादी ने ताय पैगंबर मुहम्मद पर टी राजा ने जो बयान दिया है वो इतना बड़ा है कि हम उसे ना तो आपको दिखा सकते हैं और ना ही इसके बारे में बता सकते हैं बेशक अगर आप इस वीडियो को देखना चाते हैं तो यूट्यूब और सोशल मीडिया पर आपको ये मिल जाएगा बिधाय टी राजा को ये बात पता थी कि पैगंबर पर बयान देने के बाद नूपुष शर्मा से भी बड़ी कारवाई उन पर हो सकती है फिर भी ऐसा बयान क्यों दिया इसके पीछे की वज़े क्या है सबसे पहले ये जानना बहुत ज़रूरी है 21 अगस्त को हैदराबाद में स्टेंडप कॉमेडियन मुनवर फारुकी का शो होना था मुनवर फारुकी कई बार अपने शो में हिंदू देवी देवताओं का मजाग बना चुके है जो मोदी और अमिशा के सबसे बड़े सियासी दुश्मन कहे जाते है तिलंगाना सरकार अगर चाती तो मुनवर के शो को कैंसिल करा सकती थी लेकिन ऐसा नहीं किया खरीब 1000 से ज्यादा पुलिस कर्मियों को भेज कर मुनवर फारुकी के शो को कराए गया लेकिन असली बवाल इसके बाद होना बाकी था ये सब कुछ जब चल रहा था तब अमिशा भी हैदराबाद में ही थे अमिशा के दिली लोटते ही बीजेपी बिधायक टी राजा ने एक वीडियो बनाया और यूट्यूब पर उसकी अपलोड करते ही हैदराबाद में तूफान खड़ा हो गया इस वीडियो में पैगंबर मुहम्मद पर विवादी चिपड़ी की गई थी ये बयान नुपुष शर्मा के बयान से बहुत बड़ा था कुछ घंटे में हैदराबाद में हर तरब बवाल होने लगा मुसल्मान घर से बाहर निकल कर सड़कों पर आ गए और पुरिल स्टेशन पर भी हंगामा करने लगे बीजेपी कोई रिस्क नहीं लेना चाहती थी इसलिए नुपुष शर्मा की तरही तुरंत टी राजा को भी पार्टी से निकाल दिया लेकिन पार्टी से निकाले जाने के बाद टी राजा ने कहा कि पार्टी से ज्यादा उनके लिए धर्म माईने रखते आ है और मैं मोदी शा का हमेशा वफादार सैनिक रहूंगा नुपुष शर्मा बीजेपी के प्रवक्ता थी लेकिन टी राजा बीजेपी के विधायक है इससे पहले भी खुद को हिंदूों को अठेकेदार साबित करने के लिए टी राजा कई बार विवादित बयान दे चुके है लेकिन हैरानी की बात ये है किसके बाद भी पूरे तेलंगाना में सिर्फ बीजेपी का एकी विधायक चुना गया और वो है टी राजा पैगंबर पर विवादित बयान देने के बाद नुपुष शर्मा की छबी आम जनता के बीच हीरो वाली बन गई थी क्या टी राजा ने भी सिर्फ इसलिए पैगंबर पर बयान दे कर एक धर्म की भावना को वाहत किया मोदी और अमिशा इस बार तेलंगानों को किसी भी हालत में जीतना चाहते है लेकिन पैगंबर पर दिये गए इस बयान के बाद से तेलंगाना और हैदराबाद में फिर से बाल शुरू हो गया है और आने वाले वक्त में इसकी आज बाकी राजियों तक पहुंच सकती है हैरानी की बात ये कि जहां एक तरब विधायक के बयान का विरोध हो रहा है वही कुछ लोग टी राजा के साथ भी खड़े दिख रहे है लेकिन टी राजा ने पैगंबर को लेकर जो बयान दिया है उसे लेकर आप क्या कहना है आप अपना जबाब कॉमेंट बॉक्स पर ज़रूर दे बेर रिपॉर्ट